हेलो गाइज, वेलकम तो मोई यूटुब चानल, इस ड्रेस की कटिंग पिछले वीडियो में हो चुकी है, तो अभी स्टेचिंग होगी, प्लाजो में जहां हमने आसन की जगे कटिंग की थी, उसे स्टिच कर लेंगे, आगे की और से और पीछे की और से दोनों साइट से, अ अब आगे की हिस्से को और पीछे की हिस्से को एक साथ रख कर यहां से स्टिच कर लेंगे, अस्तर को पहले अलग से स्टिच कर लेंगे और उसके बाद में फैबरी को भी अलग से स्टिच कर लेंगे, अब नीची के हिस्टी को फोल्ड कर लेंगे अब नीची के हिस्टी को फोल्ड कर लेंगे स्टीचिंग हो गई है अब में फैब्रिक की स्टीचिंग सेम तरह से कर लेंगे कर दो अब यहां पर में फैब्रिक के अंदर अस्तर को डाल लेंगे में फैब्रिक और अस्तर को यहां से स्टीच करना है कमर के पूरे राउंड में में फैब्रिक और अस्तर को जोडने के बाद नीची की और से फोल्ड कर लेंगे में फैब्रिक में प्रिक और में फैब्रिक और अस्तर को जोड़ाए ते hell जोड़ाए लेंगे बाद प्रिक और में फैब्रिक झाल राचंवेग बाद गप्तर को जोड़ाए जोड़ाए अब प्लाजों में पट्टी लगा लेंगे कमर की पट्टी के लिए मैंने सिर्फ अस्तर यूज किया है अस्तर या मेंन फैब्रिक दोनों भी यूज कर सकते हैं अस्तर यूज कर दो नच चेहां नचे कर दो नचे हैं कंदान्य वूज कर दो नचेह सकते हैं आएाल यूज तेल्ग यूज कर दोज कर दो अचेह झाल झाल प्लाजो की स्टिचिंग पुरियुट प्लाजो की स्टिचिंग पुरियुट यह रहा फाइनल लुक प्लाजो का अब कुर्थी की स्टिचिंग शुरू करता है सबसे पहले पिन से दोनों फैबरी को अटैच कर लेंगे अब चारो और से सिलाए लगा लेंगे कुर्थी की आगे की हिस्से और पीछे की हिस्से दोनों साइट सिलाए लगा लेंगे सिलाए हो जाने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक्स को कट करके निकाल लेंगे अस्तर वाले हिस्से को फोल कर लेंगे नीचे की होर से अब फैब्रिक को नीचे रखके प्रॉपर मेजरमेंट करके कट कर लेंगे एक्स्ट्रा फैब्रिक्स को अब आगे वाले हिस्से को और पीछे वाले हिस्से को एक साथ रखकर शोल्डर से स्टिच कर लेंगे शोल्डर अटाच हो जने के बाद गले में पाइपिन के लिए फाब्रिक कट कर लेंगे जो फाब्रिक हम कट कर रहे हैं याद रहे हो क्रॉस में कट किया हो इससे फनिशिन अच्छी आती है गले की अब सीधी की ओर से क्रॉस फाब्रिक को गले पर स्ट्रिच कर लेंगे अब यहां से अंदर की फाब्रिक को कट लगा लेंगे ताकि प्रॉपर फोल्ड हो जाएगो कपड़े में कट लगाने से गोलाई प्रॉपर होती है और फिनिशिंग अच्छी आती है अब स्ट्रिचिंग के लिए जो स्ट्रिफ्स हमें कट की थी उसे बीच में से कट करेंगे और उसके किनारे पर पट्ती लगा देंगे इस तरह से प्रॉपर प्रॉपर कर लेंगे अंदर की वें करेंगे इस ट्रेस में हमारी एक ही साइट की स्लीव्स है अब इसे मीडल में रखके स्ट्रिच कर लेंगे दोनों साइट से अब अब अपनी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग इसे स्टिच कर लेंगे अब हमारे आगे के नेट लाइन पर मोर्ती लगा लेंगे मैंने यहां लाइट कलर के अलाई है दिर दिर इंच के डिस्टेंस पर एक हमारे लगाते जाएगे अब स्टिफ्स में मैंने में आपर दून होती है अटेंच के अटेंच के अटेंच के अब जाएगे अचा रहा है यह रहा फाइनल लुक थैंक यू फॉर वाचिंग वीडियो पसंदा है तो लाइक शेर और सब्स्राइब करें